आज हम ऐसी विभूति के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं जो अपने समय के महान राजनीतिज्ञ और कलमकार थे। उन्होंने अनेकानेक ग्रंथों को देकर साहित्य के भंडार को भरने का प्रणम्य प्रयास किया है। हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर सन अठारह को इलाहाबाद में हुआ था, जो आजकल प्रयाग कहा जाता है। पंडित नेहरू के पिता श्री मोतीलाल नेहरू अपने समय के बहुत बड़े बैरिस्टर थे और जवाहरलाल नेहरू की माता का नाम था श्रीमती स्वरूप रानी। जवाहरलाल नेहरू की दो बहनें थीं, एक थी विजय लक्ष्मी जो संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी, और सबसे छोटी बहन थी कृष्णा हठी सिंह जो एक उल्लेखनीय लेखिका बनी, बहुत अच्छी लेखिका रही। जहाँ तक शिक्षा दीक्षा का प्रश्न है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी विद्यालयीन शिक्षा हैरो से और महाविद्यालयीन शिक्षा ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज लंदन से पूरी की थी। इसके बाद उन्होंने कानून की उपाधि कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से प्राप्त किया। इंग्लैंड में उन्होंने सात वर्ष रहकर समाजवाद और राष्ट्रवाद के लिए तर्क संगत दृष्टिकोण विकसित किया। समाजवाद क्या है, राष्ट्रवाद क्या है, इसको बहुत बारीकी से समझा। सन 1912 में पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत लौटे और उन्होंने वकालत प्रारंभ कर दी। इसी समय कमला जी के साथ 1916 में पंडित जवाहरलाल नेहरू का विवाह कमला नेहरू के साथ हुआ। सन 1917 में वे होम रूल लीग में शामिल हो गए। राजनीति में उनकी असली दीक्षा सन उन्नीस में हुई, जब वे महात्मा गांधी जी के संपर्क में आए।
बस यहीं से पंडित जवाहरलाल नेहरू में परिवर्तन होना प्रारंभ हो गया। सन 1926 से लेकर के 1928 तक अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के महासचिव और इसके बाद दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में वे कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए। तब से निरंतर राष्ट्र सेवा में सन्नद्ध रहे। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब अपना देश आज़ाद हुआ, तब वे हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री बने। प्रथम प्रधानमंत्री बनने के पूर्व आज़ादी की लड़ाई में महात्मा गांधी के साथ उन्होंने बहुत संघर्ष किया है। अंग्रेजों, भारत छोड़ो असहयोग आंदोलन से लेकर अंग्रेजों की गुलामी से भारत को मुक्त कराने के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने त्याग भी किया है। इसीलिए नेहरू जी पर महात्मा गांधी जी का पूर्ण प्रभाव पड़ा है। महात्मा गांधी के आवाहन पर ही वकालत छोड़कर आज़ादी की लड़ाई में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपना पूर्ण सहयोग दिया। नेहरू जी ने देश के विकास के लिए कई योजनाएँ बनाई। आर्थिक, औद्योगिक, वैज्ञानिक, अनुसंधान परक, साहित्य, कला, संस्कृति, कई क्षेत्रों में उन्होंने बहुत काम किया और इस देश को ऊंचाइयों पर पहुंचाने का प्रयास किया। नेहरू जी का बच्चों के प्रति बड़ा लगाव था, बड़ा अनुराग था। बच्चे उन्हें चाचा नेहरू कहा करते थे और आज भी हम लोग 14 नवंबर को उनके जन्मदिन को हम लोग बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। बच्चे चाचा नेहरू के नाम से उन्हें जानते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अंग्रेजी शिक्षा से प्रभावित होने के बावजूद भारतीयता उनमें कूट कूट कर भरी थी। उन्होंने तमाम सुख सुविधाओं का परित्याग कर देश के लिए अपना जीवन अर्पित कर दिया। पंडित नेहरू एक कर्मठ, साहसी और देशभक्त थे। वे अत्यंत शांतप्रिय नेता थे। उनका दृष्टिकोण जो था वो मानवतावादी था।
वे विश्व बंधुत्व एवं पंचशील की भावना के समर्थक थे। वे समाज में समता की भावना और विस्तार चाहते थे। उन्होंने जीवन भर अन्याय, दासता, शोषण की प्रवृत्ति का विरोध किया। उन्होंने भारत के नवनिर्माण के लिए अथक प्रयास किया। 27 मई 1964 को वे पंच तत्व में विलीन हो गए। पंडित जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, एक राजनीतिज्ञ, कानून वेत्ता के साथ साथ बहुत बड़े लेखक भी थे। उन्होंने अपना लेखन अंग्रेजी में किया था, जिनका देश विदेश की अनेक भाषाओं में अनुवाद हुआ। उन्होंने अनेक ग्रंथों की रचना की, जैसे विश्व इतिहास की झलक। दूसरा है मेरी कहानी, तीसरा है भारत की खोज, चौथा है पिता के पत्र पुत्री के नाम। यह श्रीमती इंदिरा गांधी जी के लिए जेल से लिखे गए पत्र हैं। इसमें वही इंदिरा गांधी जो हमारे देश की प्रधानमंत्री थीं। पांचवा ग्रंथ है इनका हिंदुस्तान की कहानी, स्वाधीनता और उसके बाद। सातवां ग्रंथ है राष्ट्रपिता। आठवां है भारत की बुनियादी एकता और नौवां ग्रंथ है लड़खड़ाती दुनिया। इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू की अनेक टिप्पणियां और भाषण लिपिबद्ध हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू का समग्र साहित्य अंग्रेजी में लिखा गया। आपके पाठ्यक्रम में संकलित आलेख भारत माता उनके ग्रंथ हिंदुस्तान की कहानी से लिया गया है। अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद श्री हरिभाऊ उपाध्याय जी ने किया है। इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बताया है कि किस तरह देश के कोने-कोने में आयोजित जलसों में जाकर वे आम लोगों को बताते हैं कि अनेक हिस्सों में बटा होने के बाद भी हमारा हिंदुस्तान एक है। इस अपार फैलाव के बीच एकता के क्या आधार हैं और क्यों भारत एक देश है जिसके सभी हिस्सों की नियति एक ही तरीके से कैसे बनती है, बिगड़ती है। इसी क्रम में लेखक नेहरू जी ने भारत माता शब्द पर भी विचार किया है और उनका निष्कर्ष है कि भारत माता की जय, यहाँ के करोड़ों करोड़ों लोगों की जय।
अब यहाँ लाक्षणिक प्रयोग है। कहने की ज़रूरत नहीं है कि अपने छोटे आकार के बावजूद इस आलेख का कथ्य अत्यंत विराट और प्रस्तुतिकरण पैना है। अब पाठ में आए हुए जो अर्थ ग्रहण संबंधी जो हमारे अनुच्छेद हैं, मैं उन पर चर्चा करता हूँ, जिससे कि यह पाठ आपकी समझ में पूरी तरह से आ जाए। पंडित नेहरू कहते हैं, अक्सर जब मैं एक जलसे से दूसरे जलसे में जाता होता तो इस तरह चक्कर काटता रहता होता था तो इन जलसों में मैं अपने सुनने वालों से अपने इस हिंदुस्तान या भारत के संबंध में चर्चा करता। भारत एक संस्कृत शब्द है और इस जात के परंपरागत संस्थापक के नाम से निकला हुआ है। मैं शहरों में ऐसा बहुत कम करता, क्योंकि वहाँ के सुनने वाले कुछ ज़्यादा सयाने थे और उन्हें दूसरे की किस्म की गिज़ा की ज़रूरत थी। लेकिन किसानों से, जिनका नज़रिया महदूद था, मैं इस बड़े देश की चर्चा करता, जिसकी आज़ादी के लिए हम लोग कोशिश कर रहे थे और बताता कि किस तरह देश का एक हिस्सा दूसरे से जुदा होते हुए भी हिंदुस्तान एक था। मैं उन मसलों का ज़िक्र करता जो उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक किसानों के लिए एक साथ थे और स्वराज्य का भी ज़िक्र करता जो थोड़े लोगों के लिए नहीं बल्कि सभी के फ़ायदे के लिए हो सकता था। इस अनुच्छेद को समझने के लिए प्रश्नोत्तर के माध्यम से हम देखें। जैसे प्रश्न है, भारत का नाम कैसे पड़ा? पंडित नेहरू का मानना है कि भारत का नाम भारत के ही प्रसिद्ध वीर भरत के नाम से पड़ा। भरत राजा दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र थे। वह परमवीर और पराक्रमी थे। भरत मूलतः संस्कृत भाषा का शब्द है। इस अनुच्छेद पर दूसरा प्रश्न बनता है कि नेहरू जी शहरों की अपेक्षा गाँव वासियों से भारत माता की चर्चा क्यों करते थे? तो इसी अनुच्छेद से इसका उत्तर निकलेगा कि नेहरू जी शहर में रहने वाले लोगों से भारत माता की चर्चा नहीं करते थे, कारण कि नगरवासी समझदार थे, वे इन बातों को जानते थे। गांववासी किसानों का सोचने का ढंग थोड़ा सीमित था। वे केवल अपने गांव, जिले, प्रांत तक ही सीमित रहते थे, अतः उन्हें पूरे भारतवर्ष से जोड़ना अधिक आवश्यक था। इसलिए शहरों की अपेक्षा पंडित जवाहरलाल नेहरू गांव में जाकर के अपनी परिचर्चाएं किया करते थे। एक और इस पर प्रश्न बनता है कि नेहरू जी गांव वासियों से किन बातों की चर्चा किया करते थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू गांव वासियों से अपने देश और आज़ादी की चर्चा किया करते थे। वे उन्हें बताते थे कि पूरा देश अनेक हिस्सों पर बटा हुआ है, फिर भी एक है। अनेकता में एकता ही हमारी संस्कृति की मूलभूत विशेषता है। सारे देश के किसानों से वे चर्चा किया करते थे। वे उनसे स्वराज्य की बातें भी करते थे और उन्हें बताते थे कि उसे पूरे देश को लाभ होगा जब हम स्वराज्य प्राप्त कर लेंगे। पंडित नेहरू का कहना है कि मैं उत्तर से पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दक्षिण में कन्याकुमारी तक की अपनी यात्रा का हाल बताता और कहता कि सभी जगह किसान मुझसे एक से एक सवाल करें, क्योंकि उनकी तकलीफें एक सी थीं और एक ही तरह का वो सवाल भी करते थे, यानी गरीबों, कर्जदारों, पूंजीपतियों के जो शिकंजे हैं, पूंजीपतियों के शिकंजों में जो जकड़े हुए हैं, जमींदार के महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुल्म, ये सभी बातें गुथी हुई थीं उस ढड्ढे के साथ जिसे एक विदेशी सरकार ने हम पर लाद रखा था और इससे छुटकारा भी सभी को हासिल करना था। मैंने इस बात की कोशिश की कि लोग सारे हिंदुस्तान के बारे में सोचें और कुछ हद तक इस बड़ी दुनिया के बारे में भी सोचें। मैं अपनी बातचीत में चीन, स्पेन, अबिसीनिया, मध्य यूरोप, मिस्र, पश्चिमी एशिया में होने वाले कसमकसों का जिक्र भी ले आता। अब इस अनुच्छेद पर प्रश्न बनता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहाँ कहाँ की यात्रा की और क्यों?
पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दक्षिण में कन्याकुमारी तक की यात्रा की थी। वह सारे देश के लोगों को स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित कर रहे थे। दूसरा प्रश्न बनता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू किससे छुटकारा पाने की बात कर रहे थे? तो पंडित नेहरू जो हैं, विदेशी शासन से छुटकारा पाने की बात करते हैं, जिसके कारण सभी का शोषण हो रहा था। आखिरी सवाल इस अनुच्छेद पर बनता है, किसानों के दृष्टिकोण में किस प्रकार का परिवर्तन लाना चाहते थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू किसानों के दृष्टिकोण में व्यापकता लाना चाहते थे। वह कोशिश करते हैं कि लोग अपने देश के बारे में सोचें, इस तरह की वो चर्चाएँ किया करते थे। वह उन्हें पूरे विश्व से जोड़ना चाहते थे। क्षेत्रीयता की भावना त्याग कर पूरे राष्ट्र के बारे में अपनी सोच विकसित करने की बात किया करते थे। पंडित नेहरू भारत माता आलेख में आगे कहते हैं, मैं उन्हें सोवियत यूनियन में होने वाली अचरज भरी तब्दीलियों का हाल भी बताता और कहता कि अमेरिका ने कैसी तरक्की की है। वह काम आसान न था, लेकिन जैसा मैंने समझ रखा था वैसा मुश्किल भी न था। इसकी वजह यह थी कि हमारे पुराने महाकाव्यों ने और पुराणों की कथा कहानियों ने, जिन्हें वे खूब जानते थे, उन्हें इस देश की कल्पना करा दी थी और हमेशा कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे जिन्होंने हमारे बड़े-बड़े तीर्थों की यात्रा कर रखी थी, जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर है। या हमें पुराने सिपाही मिल जाते जिन्होंने पिछली बड़ी जंग में या धावों के सिलसिले में विदेशों में नौकरियाँ की थीं। सन 30 के बाद जो आर्थिक मंदी पैदा हुई, उसकी वजह से दूसरे मुल्कों के बारे में मेरे हवाले उनकी समझ में आ जाते थे। इस अनुच्छेद पर प्रश्न यह बनता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू को कौन सा काम मुश्किल लगता था और वह आसानी से कैसे हो गया? पंडित जवाहरलाल नेहरू को किसानों को पूरे देश एवं विश्व के बारे में समझाना मुश्किल कार्य लगता था। यह कार्य सरलता से इसलिए हो गया क्योंकि ग्रामीणों ने महाकाव्यों एवं पुराणों में विभिन्न प्रकार की कथा कहानियाँ सुन रखी थीं, पढ़ रखी थीं, जिनमें पूरे देश का वर्णन आता था। कुछ ग्रामीण तो भिन्न स्थलों की यात्रा भी कर चुके थे। वो चारों कोनों में जो हमारे चारों धाम हैं, वहाँ तमाम उनकी यात्राएँ हो चुकी थी, जो देश के विभिन्न कोनों में फैले हुए हैं। दूसरी बात, भारतवासी अपने देश के महाकाव्यों रामायण महाभारत से अच्छी तरह परिचित थे। वे पुराणों की कथाओं से परिचित थे, जिनमें देश के विभिन्न स्थानों के नाम हैं। इन्हीं के माध्यम से पूरे देश की एक समझ रखते थे। कुछ देशवासी विभिन्न तीर्थों की यात्रा भी कर चुके थे। इनसे इसी ज्ञान एवं परिचय के कारण उन्हें देश के बारे में समझाना अधिक कठिन नहीं होता था। किसानों को पूरे विश्व की बातें समझाने में दो बातों ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को सहयोग दिया। पहली बात, कुछ सिपाही बने किसानों ने, जो विश्व युद्ध में विभिन्न देशों की यात्राएँ की थी, युद्ध के दौरान विदेशों में नौकरियाँ की थी। और दूसरी बात, किसान वर्ष 1930 के बाद आई विश्वव्यापी आर्थिक मंदी से अच्छी तरह परिचित थे और इसी बीच उन्होंने विभिन्न देशों के बारे में जाना था। ये अगला परिच्छेद है भारत माता आलेख का। कभी ऐसा भी होता है कि जब मैं किसी जलसे में पहुंचता तो मेरा स्वागत भारत माता की जय नारे से जोर के साथ किया जाता। मैं लोगों से अचानक पूछ बैठता था कि इस नारे से उनका क्या मतलब है, यह भारत माता कौन है जिसकी वे जय चाहते हैं। मेरे सवाल से उन्हें कुतूहल और ताज्जुब होता था और कुछ जवाब न बन पड़ने पर वे एक दूसरे की तरफ या मेरी तरफ देखने लग जाते। मैं सवाल करता ही रहता। आखिर एक हट्टे कट्टे जाट ने जो अनगिनत पीढ़ियों से किसानी करता आया था, जवाब दिया कि भारत माता से उनका मतलब धरती माँ से है। कौन सी धरती? खास उनके गांव की धरती या जिले की या सूबे की या सारे हिंदुस्तान की धरती से उनका मतलब। इस तरह सवाल जवाब चलते रहते, यहाँ तक कि वे ऊब कर मुझसे कहने लगते कि मैं ही बताऊं। इस परिच्छेद पर भी कुछ प्रश्न बनते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू ग्रामीणों से क्या प्रश्न पूछते थे और उनका क्या प्रभाव होता था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ग्रामीणों से पूछते थे, भारत माता की जय नारे का क्या अर्थ है? ये भारत माता कौन है?
जिनकी जय चाहते हैं। पंडित नेहरू के प्रश्न से ग्रामीणों को हैरानी होती और वे एक दूसरे की तरफ़ या पंडित नेहरू की ओर देखने लग जाते। उनसे कोई जवाब देते नहीं बनता था। अगला प्रश्न बनता है कि सामान्यतः जो किसान थे, नेहरू जी के प्रश्नों से क्यों ऊब जाते थे? वास्तव में सामान्यतः भारत माता की जय नारे के साथ लोगों द्वारा नेहरू जी का स्वागत करने पर नेहरू जी उनसे इस नारे व भारत माता की जय का अर्थ इत्यादि अन्य प्रश्न पूछा करते थे। ऐसे गंभीर सवालों का लोगों के पास उपयुक्त जवाब न होने के कारण वे ऊब जाते थे। अगला अनुच्छेद भारत माता आलेख से मैं इसकी कोशिश करता और बताता कि हिंदुस्तान सब कुछ है जिसे उन्होंने समझ रखा है, लेकिन वह इससे भी बहुत ज़्यादा है। हिंदुस्तान के नदी, पहाड़, जंगल, खेत जो हमें अन्न देते हैं, ये सभी हमें अजीज़ हैं। लेकिन आखिरकार जिनकी गिनती है वे हिंदुस्तान के लोग, उनके और मेरे जैसे लोग जो इस सारे देश में फैले हुए हैं, भारत माता दरअसल यही करोड़ों लोग हैं और भारत माता की जैसे मतलब हुआ इन लोगों की जय। मैं उनसे कहता कि तुम इस भारत माता के अंश हो, एक तरह से तुम ही भारत माता हो। और जैसे जैसे विचार उनके मन में बैठते, उनकी आँखों में चमक आ जाती और इस तरह मानो उन्होंने बड़ी खोज कर ली हो। इस अनुच्छेद पर प्रश्न बनता है कि पंडित नेहरू ने हिंदुस्तान का विस्तृत रूप लोगों को किस तरह समझाया। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लोगों को बताया कि जितना वे जानते हैं वह सब हिंदुस्तान के ही अंग हैं, लेकिन हिंदुस्तान इससे भी अधिक व्यापक और विराट है। हिंदुस्तान की नदियाँ, यहाँ के पहाड़, घने जंगल, खेत सभी भारत के अंदर समाहित हैं। देश की नदी, पहाड़, खेत, हिंदुस्तान के लोग, ये सब भारत माता हैं जो सारे देश में फैले हुए हैं। दूसरा प्रश्न बनता है कि किसानों की आँखों में चमक आने का कारण क्या था। वास्तव में नेहरू जी किसानों को समझाते थे कि जब हम भारत माता की जय का नारे लगाते हैं तो भारत की नदियों, पहाड़ों, जंगलों, खेतों आदि के साथ साथ यहाँ के करोड़ों लोगों की भी जय करते हैं। किसान स्वयं को भारत माता का अंग जानकर अत्यंत खुशी का अनुभव करते थे। इसी खुशी के कारण उनकी आँखों में चमक आ जाती थी। इस अनुच्छेद पर अंतिम प्रश्न बनता है कि ये सभी हमें अजीज हैं, पंक्ति का क्या अर्थ होगा? जिस प्रकार जवाहरलाल नेहरू को हिंदुस्तान से अधिक लगाव था, उसी प्रकार अन्य भारतवासियों को भी हिंदुस्तान की चीज़ों से लगाव था। मुझे भी अपने देश से असीम लगाव है, प्यार है। मैं भी हिंदुस्तान की नदियों, खेतों, जंगलों, पहाड़ों, झरनों आदि को प्यार करता हूँ और इन सबसे बढ़कर मैं अपने देश के करोड़ों लोगों से अधिक प्यार करता हूँ। आज़ादी से पहले भारत निर्माण को लेकर नेहरू के क्या सपने थे, क्या आज़ादी के बाद वे साकार हुए, इस पर हम लोग थोड़ी चर्चा करते हैं। आज़ादी से पहले भारत निर्माण को लेकर नेहरू जी ने जो स्वप्न देखा था, किसानों को जमींदारों, महाजनों आदि के चंगुल से मुक्त कराना, देश में औद्योगिक क्रांति लाना, विज्ञान व तकनीक की शिक्षा प्रदान करना, देश की गरीबी दूर करना, उनके ये सपने आज़ादी के बाद पूर्णतः साकार नहीं हुए। सरकारी अनिच्छा, वोट की राजनीति आदि के कारण किसानों की समस्याएँ पूर्णतः समाप्त नहीं हुई हैं। भ्रष्टाचार के कारण अब व्यवस्थित विकास हुआ है, उद्योग स्थापित हुए हैं, परंतु सीमित क्षेत्र में। गरीबी का यह भयावह रूप खत्म हो गया है। तो इस तरह से भारत माता आलेख में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने हमारे भारत का नाम भारत कैसे पड़ा, यहाँ की सांस्कृतिक एकता और यहाँ की महत्ता का प्रतिपादन बहुत ही अच्छे ढंग से किया है। अब इसमें बच्चों कुछ शब्द आए हैं, उन्हें हमें विशेषण बनाना है। जैसे संज्ञा के शब्द हैं, उनको हम विशेषण में कैसे परिवर्तित करेंगे। अब जैसे संज्ञा शब्द है आज़ादी, तो इसका विशेषण होगा आज़ाद। जैसे संज्ञा है चमक, तो इसका जो विशेषण होगा वो चमकीला होगा, मतलब चमकीला विशेषता बता रहा है। हिंदुस्तान ये संज्ञा है, तो इसका विशेषण हो जाएगा हिंदुस्तानी। जैसे विदेश का विदेशी, जैसे सरकार संज्ञा है तो इसका विशेषण हो जाएगा सरकारी। जैसे यात्रा, यात्रा का हो जाएगा यात्री। पुराण का हो जाएगा पौराणिक, और भारत का हो जाएगा भारतीय। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस प्रकार भारत माता पाठ में जैसा आपने देखा कि हमारे भारत की जो सांस्कृतिक एकता है, अनेकता में एकता, विभिन्न भाषा भाषी, विभिन्न आचार विचार, अटक से कटक तक, कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अनेक भाषा भाषी होते हुए, अनेक आचार विचार वालों होते हुए, अनेक रीत रिवाज वाले होते हुए सांस्कृतिक रूप से एक है। इसी एकता का, इसी महत्ता का प्रतिपादन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत माता पाठ में किया है।